तो आईए friends, मैं आपको practically करके दिखाता हूँ कि यदि हमारे brakes फैल हो जाते हैं असी की स्पीड पर तो किस तरीके से हम कार को कंट्रोल कर सकते हैं जब भी आपके brake फैल सो तो सबसे पहले इस बात कर जिहां रखें कि हम पैनेक ना हो और एक बार इमिडेटली एक से दो सेकंड में इमिडेटली ब्रेक पेडल पर पाऊ मार कर देखें कभी कभी ब्रेक्स इस तरीकी से आ जाते हैं यदि एक दो सेकंड में ब्रेक पेडल पर मारने से ब्रेक नहीं आते हैं तो इमिडेटली आप एक काम करें सब्सक्राइब करें अपकी कार फोर्थ गेर में चल रही है आप जैसा देखें एक फोर्थ गेर चल रहा है और आपको कार को रोकनी है तब जब आपके ब्रेक्स नहीं है जैसा कि मैं बता चुका हूँ कि द एक हेंड ब्रेक को आधा कीचेंग, इस तरीके से, इससे नैचरलिए इस पर ब्रेक्स लगेंगे और कार की स्पीड काफी हद तक कम होगी, अब इसे हम इंजन ब्रेकिंग का इस्तमाल करते हुए थर गेर में लाएंगे, और क्लच को दबाते हुए वापन से सेकेंड गेर में लेगे, second gear में लेने के बाद, जब speed काफी हद तक control में आ जाएगी, चुकि काड़ी की speed ज्यादा है और gear हमने बहुत छोटा, second gear में कार को ले ली है, तो engine इस speed को resist करेगा, और speed काफी हद तक काम हो जाएगी, अब इस situation हम अपने handbrake को फूरा खीज देते हैं, और आप पाएं दिखाऊँगा कि किस तरीके से हम इस technique को use कर सकते हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि हम almost 80 की speed पर आ गये हैं, अब यदि हमारे brakes फेल हो जाते हैं, तो हमारा first step हमें अपना handbrake half apply करना है, यहां मैं अपने handbrake को अधा लगाता हूँ, और immediately third gear, second gear डालने के बाद थोड़ा सा जख लगेगा, गाड़ी slow हो जाएगी, और अब इस speedway मैं से यहां पर car को रोग देता हूँ, इस तरीके से friends आपने देखा कि सिर्फ 8 second में हमारी कार अपनी की जगह पर आकर रुग गई safely, I hope आपको इसकी ज़रुत ना पड़े, लेकिन इनकेस अधिदी आपको ज़रुत पड़ती है, तो आप इसको use कर सकते हैं, इसकी आपका भी खाली समय में practice भी कर सकते हैं, ताकि जब emergency हो तो आपको परिशान ना होना पड़े, उमीद है friends आपको यह जानकरी बहुत अच् परिश की रूप में मिलते रहें, thank you so much, thanks for watching.